ऋण देकर और बिना दिए दो अंकों वाली संख्याओं को घटाना। आओ, अब हम ऋण की सहायता से दो अंकों वाली संख्याओं को घटाते हैं। पैंसठ घटा सत्ताईस कितने होते हैं? क्योंकि पाँच अंक सात से कम है, इसलिए दहाई के स्थान वाली संख्या से एक अंक ऋण लेते हैं, जिससे अंक पाँच अब पंद्रह बन जाता है, जो कि सात से बड़ा है। अतः पंद्रह घटा सात बराबर आठ प्राप्त होता है, क्योंकि दहाई के स्थान का छह अंक इकाई के स्थान के पाँच अंक को एक ऋण देता है, इसीलिए अब वो पाँच हो जाता है। पाँच घटा दो बराबर तीन प्राप्त होता है। अतः पैंसठ घटा सत्ताईस बराबर अड़तीस प्राप्त होता है। अनुज की माँ ने उसे पचास रुपए दिए। उसने क्रिसमस के उत्सव पर छत्तीस रुपए खर्च कर दिए। अब उसके पास कितने रुपए बचे हैं? उत्तर पाने के लिए हम पचास में से छत्तीस घटाते हैं। शून्य अंक छह से छोटा है। वो पाँच अंक से एक ऋण लेता है और दस हो जाता है। दस घटा छह बराबर चार प्राप्त होता है। पाँच अंक एक अंक ऋण देकर चार हो जाता है। अतः चार घटा तीन बराबर एक प्राप्त होगा। अर्थात पचास घटा छत्तीस बराबर चौदह प्राप्त होता है। अनुज के पास अब चौदह रुपए शेष बचे हैं।